हमने एक पहले वीडियो बनाई थी नेटवर्किंग पे, उसमें बताए थे कि एक सेम ही कंपनी के या अलग अलग कंपनियों के router, एक router के बाद में आगे कैसे, आगे वन बाय वन आगे कैसे router अटैच करें और उसको कैसे कॉन्फ़िगर करें और कैसे एक्सेस करें, उसके बारे में आपको बताया था। आज मैं नेटवर्किंग का दूसरा ये वीडियो है वो अपलोड करने जा रहा हूँ। उसमें आपको मैं बताऊंगा कि नेटवर्क, ये नेटवर्क के अंदर router जो लगाते हैं, router को router मोड और switch मोड कैसे करें, एक router को switch मोड कैसे करें। Switch मोड करने का फ़ायदा इतना ही होता है कि उन जो राउटिंग करने के कारण एक एमएस का जो पिंग होता है वो लॉस करता है, वो पिंग लॉस नहीं करेगा। तो राउटिंग का ये कारण होता है, वो डायरेक्ट जैसे पीछे जो router है वो आईपी दे रहा है उसी टाइप से आगे वो आईपी निकाल देगा। इसके बारे में है तो चलिए मैं आपको उसके कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बता देता हूँ। तो मैं आपको router दिखाता हूँ और router को मैंने एक बार उसकी लैन पोर्ट में लगा के चला के नेट दिखाऊंगा, मेरे लैपटॉप की स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू करके उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा ताकि आपके पूरा क्लियर समझ में आ जाए। और आपको पूरा वीडियो देखना है। यदि आप वीडियो बीच में स्टॉप कर दोगे या बीच में स्किप करके आगे करोगे तो आपके कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसलिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद में आपके यदि समझ में नहीं आता तो फिर मेरे को मैसेज कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा और आपको समाधान बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, ये मेरे पास में router है। उस router के अंदर देखिए, ये एक नंबर लैन है, दो नंबर है, तीन नंबर है और ये वैन है। तो ये मेरी इंटरनेट केबल है। उस इंटरनेट केबल को इस वैन में लगाते हैं तो इसके अंदर नेट चल जाएगा। और ये मेरे पास में केबल है, इस केबल को मैं router से अटैच करूंगा। उसको मैं wifi से भी कर सकता हूं, लेकिन आपको समझाने के लिए कर रहा हूं। इसको मैंने लैन में लगा दिया है और लैन में लगाने के बाद में मैं मेरा ये जो लैपटॉप है, इस लैपटॉप के लैन पोर्ट से मैं अटैच कर देता हूँ। तो ये मैंने लैपटॉप के लैन पोर्ट से अटैच कर दिया है। तो ये देखिए, ये डायनेमिक पे है तो उसको ओके कर दीजिए। इसको डायनेमिक रखना है, यदि वैन पोर्ट के अंदर लगाते हैं तो एक बार डायनेमिक रख दीजिए। ये नेट कनेक्टेड है और ये स्क्रीन में दिखा रहा है। तो हम गूगल वगैरह ओपन करते हैं, गूगल ओपन हो गया है तो इसका मतलब ये कंप्लीट है। ये वेबसाइट मैं एक बार ओपन कर रहा हूँ, चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ये काम कर रहा है, एकदम प्रॉपर वर्क है।
कोई दिक्कत नहीं है, ये नेट चल रहा है। तो अब हम इसको स्विच मोड करेंगे router को, तो स्विच मोड करते ही क्या होगा, नेट बंद हो जाएगा, क्योंकि ये वैन पोर्ट है वो डिसेबल हो जाएगा। तो चलिए किस प्रकार से करते हैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। कॉन्फ़िगरेशन router को करना नॉर्मल है, वो तो आपको आता ही है, केवल ये स्विच मोड का ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप जाइए एडवांस के अंदर जाइए और आपको स्विच मोड किस प्रकार से करना है वो भी मैं आपको थोड़ा सा पहले मैं आपको बता देता हूँ। आप सबसे पहले आप जाइए स्टेटस के अंदर, यहाँ पे देखिए वैन आईपी क्या आ रही है, वैन आईपी आ रही है एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट नाइन डॉट एक सौ नौ आ रही है और गेटवे आ रहा है नाइन डॉट वन आ रहा है। तो आपको इसी सीरीज की आईपी इस router को रखनी है ताकि ये एकदम वर्क करे, प्रॉपर वर्क करता रहे। तो सबसे पहले आप जाइए एडवांस के अंदर, एडवांस के अंदर इसके अंदर मिलेगा आपको एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर मिलेगा। तो आप इसके लैन जो आईपी है वो आईपी सबसे पहले आपको चेंज करनी है। जैसे मैं कर देता हूँ नौ डॉट ग्यारह कर देता हूँ। और यहाँ पे ये जो डीएचसीपी सर्वर है, ये जो अनेबल है, इससे आप राइट निशान यदि आप हटा दोगे तो ये स्विच हो जाएगा। स्विच करने का इतना ही ऑप्शन है। डीएचसीपी सर्वर अनेबल करते ही ये राउटिंग करेगा और डीएचसीपी स्विच अनेबल करते ही ये राउटिंग करना बंद कर देगा, ये स्विच हो जाएगा। अब इसको मैं ओके करता हूँ। ये अभी बोल रहा है कि ये सेम नेटवर्क है इसीलिए नहीं हो रहा है। तो उसका एक बार हम नेट डिस्कनेक्ट करते हैं, या चलो हम इसको 109 कर देते हैं। 109 में देखते हैं क्या बोल रहा है। ये भी सेम बात बोल रहा है। तो एक बार उसका नेट है वो बंद करेंगे। तो नेट बंद करने के लिए इसकी जो ये वैन वाली जो केबल है, ये केबल मैंने नेट वाली एक बार मैंने हटा दी है। हटाने के बाद में ये मैं आईपी एक बार वापस मैं इसमें लगाता हूँ और ये डीएचसीपी बंद कर देता हूँ। वापस सेम बोल रहे हैं। तो एक बार हम क्या करते हैं, इसको रिबूट कर देते हैं या एक बार दोबारा रिफ्रेश करके दोबारा ट्राई करके देखते हैं। मैंने नाइन डॉट इलेवन किया है और ये डीएचसीपी सर्वर है उसको डिसेबल कर दिया है। तो ये बोल रहा है अभी कि ये आईपी अभी चेंज कर रहा है और ये रिबूट होगा router. तो ओके कर दीजिए, ये सेव हो रहा है, ये router भी रिबूट हो रहा है। अब ये router ओपन नहीं होगा डायरेक्ट, जब तक ये इंटरनेट वाली केबल router के लैन पोर्ट में नहीं लगेगी तब तक ये ओपन नहीं होगा। router के लैन पोर्ट में ये केबल लगाने के बाद में router ओपन हो जाएगा। फिर वैन पोर्ट में यदि ये केबल लगा के नेट चलाएंगे तो नेट नहीं चलेगा, क्योंकि वैन बाहर से इंटरनेट लेके राउटिंग करके आगे निकालता है और लैन के अंदर लगाएंगे तो लैन वाला जो है ये स्विच मोड का काम करेगा, क्योंकि डीएचसीपी बंद कर दिया तो ये router आईपी तो देगा नहीं आगे, अपनी तरफ से आईपी नहीं देगा, ये जो पीछे से आईपी लेगा वही आईपी आगे फॉरवर्ड करेगा। इनकी आईपी केवल जो हमने स्टैटिक आईपी 9.11 जो की है वो ही उसकी आईपी है, ये स्टैटिक रूप में हो गया है। अब eleven dot nine dot eleven पे ओपन करेंगे तो इसका पेज तो ओपन हो जाएगा, और जो router पीछे से जो आईपी राउट करेगा, ये राउट जो आईपी मिलेगी ये पीछे वाला जो router है उसकी आईपी मिलेगी। तो ये रिबूट हो गया है। अब रिबूट होने के बाद में हम उस router को देखिए ओपन करते हैं एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट नाइन डॉट इलेवन और एंटर करते हैं तो ये पेज ओपन नहीं हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, ये जो केबल है ये पहले तो इस वैन पोर्ट में लगा रखी थी इतनी देर, अब लगाएंगे लैन पोर्ट में। लैन पोर्ट में लगाएंगे। लैन पोर्ट में लगाने के बाद में हम router को ओपन करके देखेंगे, ये ओपन हो गया नाइन डॉट इलेवन पे, इतनी देर इलेवन पे नहीं हो रहा था, अब ये ओपन हो गया। अभी देखें नेट हम यूज़ करके देखेंगे, ये नेट यूज़ हो रहा है। तो इसके लिए मैं आपको दूसरा और तरीका दिखा देता हूँ कि एक बार इस केबल को हम निकाल देते हैं और उसके वैन पोर्ट में लगाते हैं केबल, वैन पोर्ट में लगा के, और एक बार देखिए मैं सर्च करता हूँ, ये देखिए गूगल सर्च नहीं हो रहा है क्योंकि ये वैन पोर्ट डिसेबल हो गया है, ये काम नहीं करेगा, ये काम नहीं करेगा। अब इसको निकाल के आप यदि लैन में लगा दोगे, ये लैन तीन पोर्ट है, तीनों में कोई भी लगा सकते हो आप, लैन पोर्ट में, इस लैन पोर्ट में लगा देता हूँ। लगाने के बाद में हम दोबारा रिफ्रेश करेंगे तो नेट चल जाएगा। ये देखिए मैं साइट वगैरह मैंने ओपन की है, सर्च की है, ये ओपन हो गया है, ये नेट चल गया है। तो ये ही रीज़न है लैन और वैन का। आपको मैंने बता दिया है कि वैन के अंदर जब लगाते हैं तो डीएचसीपी सर्वर अनेबल करना ज़रूरी है, और यदि लैन में लगाते हैं तो डीएचसीपी सर्वर को आप डिसेबल कर दीजिए, नेट चलेगा आपका, फिर वो लैन वैन वाला पोर्ट है वो काम नहीं करेगा। तो इस प्रकार से फिर ये इस router का पासवर्ड वगैरह या उसको कॉन्फ़िगर करना है तो आपको 9.11 पे जाना होगा, क्योंकि लैन पोर्ट के माध्यम से नेट आ रहा है, इसलिए ये दिखाएगा ऑप्शन। और आपको यदि उससे पहले वाला जो router ओपन करना है उसकी आईपी है 9.1, तो उसको करेंगे तो ये मेन जो router है ये iball का है, ये ओपन हो जाएगा। तो हम इस प्रकार डीएचसीपी डिसेबल कर सकते हैं, और डीएचसीपी डिसेबल करने के बाद में केवल लैन ही पोर्ट काम करेंगे, वैन पोर्ट काम नहीं करेंगे। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। यदि आपको वैन पोर्ट काम करवाना है तो डीएचसीपी अनेबल रखें, वो राउटिंग करके अपनी तरफ से आईपी देगा, और डीएचसीपी ऑफ करने के बाद में ये अपनी तरफ से आईपी नहीं देगा, जो इससे पीछे router जो लगा हुआ है या इससे पहले जो router लगा हुआ है, इस router के अंदर जो इंटरनेट वाली लाइन आ रही है वो router इसको आईपी देगा, वही आईपी आगे फॉरवर्ड करेगा, तो इसका कोई रोल नहीं होगा। तो आपको जब डी डीएचसीपी डिसेबल करना है तो लैन पोर्ट में ही सभी केबलें लगानी है, वैन पोर्ट में केबल नहीं लगेगी। आपके समझ में आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, यदि आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।